पिछले क्लास तक हमने अशोक के बारे में पढ़ा था और क्लास के अंत तक हम लोगों ने अशोक के अभिलेखों की भी थोड़ी सी बात की थी और हमने यह देखा था कि अशोक का इतिहास जो होता है वह अभिलेखों के माध्यम से लिखा गया है और इसलिए उसका अभिलेखों का जिक्र जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अशोक के अभिलेखों को हमने मुख्यतः तीन भागों में बांटा भी था। पहला भाग जो था वो शिलालेख था, जो शिलाओं पर लिखे हुए लेख थे उसे शिलालेख कहा जाता है और यह भी तीन भागों में विभक्त था, हमने इसे भी देखा था। एक बृहत शिलालेख, दूसरा लघु शिलालेख और तीसरा जो था वो पृथक शिलालेख था। और अभिलेख का दूसरा भाग जो था वह स्तंभ लेख था और तीसरा गुहा लेख था। शिलालेख का पहला भाग जो था वो बृहत शिलालेख या दीर्घ शिलालेख था और यह जो बृहत शिलालेख जो होते हैं या राजा का जो प्रजा के साथ राजा जो होता है वो क्या संवाद करना चाहता है, क्योंकि उस समय टेलीकम्युनिकेशन की सुविधा तो थी नहीं, उस समय उस समय आईटी का आईटी के क्षेत्र में उतना विस्तार क्रांति तो हुई नहीं थी, इसीलिए उस समय शिलाओं पर पहाड़ियों पर लिखकर जनता से राजा क्या कहना चाहता है, शासन क्या कहना चाहता है, यह उस समय ये साधन हुआ करते थे। इस समय जो थे हम लोगों के सामने आज क्रांति हो चुकी है आईटी के क्षेत्र में और आज मोबाइल, टीवी और बहुत सारी चीज़ें जो है अवेलेबल है, उस समय नहीं थे। तो उस समय यह जो थे ये संवाद का तरीका था संदेश पहुंचाने का लोगों को, ये राजा राजा जो था वो अपना संदेश इस प्रकार से पहुंचाता था। तो इस प्रकार चौदह शिलालेख की चर्चा जो बृहद शिलालेख में आती है उनकी कुल संख्या जो है वो चौदह है और यह आठ स्थानों से यह प्राप्त हुए हैं, जिसमें पहला स्थान जो है वह धौली है। धौली जो होता है वह उड़ीसा के पुरी जिला में पड़ता है, तो पहला स्थान धौली है और दूसरा जो है वो शाहबाजगढ़ी है और शाहबाजगढ़ी जो है और शाहबाजगढ़ी जो है यह पाकिस्तान के पेशावर में स्थित है। और तीसरा स्थान जो है जहां से बृहद शिलालेख अशोक का प्राप्त हुआ है वह मानसेहरा है और यह पाकिस्तान में ही पड़ता है और यह पाकिस्तान के हजारा जिले में स्थित है। चौथा जो है वह स्थान कालसी है, यह उत्तराखंड के देहरादून में है। और पांचवे की तरफ जाए तो जौगढ़ है और जौगढ़ उड़ीसा में ही पड़ता है। उड़ीसा के जौगढ़ में ये बृहद शिलालेख पाया गया है। और छठा जो है वो सोपारा है और यह महाराष्ट्र के पालघर जिला में अवस्थित है। और सातवां एरागुडी है, ये आंध्र प्रदेश के कुर्नूल जिला में है। और लास्ट और गिरनार है जो गुजरात के काठियावाड़ के गिरनार पहाड़ी पर इसे खुदवाया गया है। तो इस प्रकार ये आठ जगह जो है, ये आठ जगहों पर अशोक ने अपने साम्राज्य के आठ जगहों पर चौदह शिलालेखों की चर्चा की है, ताकि उस सारे जो शिलालेखों को पढ़ के लोग जो है वो राजा क्या कहना चाहता है प्रजा के साथ, राजा जो है वो किस प्रकार का व्यक्ति है, वो वो अपना किस प्रकार का नीति रखता है, यह लोगों को संदेश पहुंचाना चाहता था। तो ये सारे खुदवाए गए थे साम्राज्य में। तो इन चौदह शिलालेख जो है इंपॉर्टेंट है। चौदह शिलालेखों में इनका क्या विषय है, वो क्या कहना चाहता है प्रजा से, तो इसके बारे में भी हम देखते चलिए। आठ स्थानों पर चौदह शिलालेख जो प्राप्त हुए हैं, ए इनमें पहला शिलालेख जो प्रथम शिलालेख है, इसमें अशोक ने बलि की निंदा की है, पशु बलि की निंदा की है और अहिंसा की बात की है। तो पहले शिलालेख से पशु बलि और अहिंसा की बात सामने आती है, जबकि दूसरे शिलालेख की बात करें तो यहाँ पे समाज कल्याण और मानव चिकित्सा की बात की गई है। समाज कल्याण और मानव और पशु चिकित्सा की बात की गई है और इसके देश के अंदर ही नहीं बल्कि पड़ोसी देशों में भी इसका विस्तार का जिक्र इसमें आता है। भारत के दक्षिण भारत में भी चोर चेल पांडे, चोर चेल पांडे सत्य पुत्र और श्रीलंका में भी इसका जिक्र प्राप्त होता है। तीसरे शिलालेख की बात करें तो यहाँ पे राजा ने प्रादेशिक रज्जुक और युक्त नामक अधिकारियों को हर पांचवें वर्ष साम्राज्य का दौरा करने को कहा है और साम्राज्य में हो रहे समाज में हो रही घटनाओं को अवगत करने और उसको उसका समाधान करने का आदेश देता है। चतुर्थ अभिलेख जो होता है, चतुर्थ शिलालेख, चतुर्थ शिलालेख में अशोक ने भेरी घोष की जगह धम्म घोष की चर्चा की है। भेरी घोष जो होता है इसका अर्थ होता है कि युद्ध विजय की अपेक्षा, युद्ध विजय, भेरी घोष का अर्थ होता है युद्ध विजय या भौतिक विजय की अपेक्षा हमें धम्म घोष पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, अर्थात सांस्कृतिक विजय पर विचार करना चाहिए। लोगों के दिलों पर राज करना ही सबसे बड़ा धर्म है, धर्म है। तो अशोक ने चतुर्थ अभिलेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष की चर्चा की है, जबकि पांचवें अभिलेख की तरफ पढ़े जाए पांचवें शिलालेख में, तो पांचवें शिलालेख में धर्म महामात्रों की नियुक्ति की बात की गई है। धर्म जो है, हमारा धर्म जो है वह सांस्कृतिक विजय किस प्रकार हो, भौतिक विजय की अपेक्षा सांस्कृतिक विजय दिलों पर राज कैसे किया जाए, तो इसके लिए अधिकारियों की जरूरत है। और इस अधिकारियों की चर्चा जो है वो अशोक के पांचवें शिलालेख में, पांचवें बृहद शिलालेख में धम्म महामात्रों की नियुक्ति के माध्यम से अशोक जो होता है वो लोगों को संदेश देता है। और फिर छठे शिलालेख की बात करें तो यहाँ पे वह कहता है कि मैं कहीं भी रहूं, मेरे अधिकारी जो होते हैं वह किसी भी समय हमसे मिल सकते हैं। वे आत्मनियंत्रण और प्रतिवेदन की चर्चा छठे शिलालेखों में मिलता है, जबकि सातवें शिलालेख की जब चर्चा करते हैं तो इसमें धार्मिक सहिष्णुता और धार्मिक संभाव की भावना झलकती है। इसमें अशोक ने धार्मिक संभावना की का विचार प्रकट किया है। अब हम आठवें अभिलेख की तरफ बढ़ते हैं। आठवें, आठवें शिलालेख की तरफ बढ़ते हैं। आठवां शिलालेख जो होता है वह अशोक के धम्म यात्रा की चर्चा करता है। अशोक ने धम्म की जो धम्म की यात्रा जो की है, यहाँ पे धम्म का संबंध आप धर्म या किसी बौद्ध धर्म या विशेष धर्म से न समझिएगा। अशोक जो होता है वह किसी खास धर्म को लेकर नहीं चलता, बल्कि वह इंसानियत के धर्म को लेकर चलता है। तो इंसानियत और सद्भाव की यात्रा जो करता है वह आठवें अभिलेख में इसका जिक्र है। जिस नौवें शिलालेख में अशोक जो होता है वह छोटे मोटे आयोजनों की निंदा करता है, वह छोटे समारोह की निंदा करता है और जरूरी समारोह को ही आज्ञा देता है। बाकी सारे आ, छोटे और छोटे और गैर जरूरी समारोह की वह निंदा करता है और प्रतिबंध लगाने की बात करता है और सच्चे भेंट और शिष्टाचार की बात करता है। और दसवें शिलालेख पर जब हम चलते हैं तो प्रजा के हित में राजा और अधिकारियों को चिंता होनी चाहिए, सोचना चाहिए, इस बात की चर्चा जो है वो दसवें शिलालेख में प्राप्त होता है। जबकि ग्यारहवां शिलालेख जो होता है वह धम्म की व्याख्या करता है कि राजा जो है और उसके अधिकारी धम्म किस प्रकार का हो, धम्म में किन चीज़ों का उल्लेख है, धम्म क्या चाहता है, इन चीज सारी चीज़ों की व्याख्या ग्यारहवें शिलालेख में प्राप्त होता है। जबकि तेरह बारहवां शिलालेख जो होता है यहाँ पे स्त्री महामात्रों की नियुक्ति और विचार की सम्मान और धर्म संभाव का जिक्र इसमें प्राप्त होता है। बारहवें शिलालेख में याद रखेंगे स्त्री महामात्रों की नियुक्ति होती है। जबकि है और तेरहवा तेरहवा शिलालेख जो होता है, तेरहवा बृहद शिलालेख जिसके बारे में हम सभी जानते होंगे, जिसमें कलिंग युद्ध का वर्णन है और अशोक के हृदय परिवर्तन और पड़ोसी राज्यों का भी उल्लेख इसमें किया गया है। चौदहवा शिलालेख जो होता है वह ऊपर के तेरह शिलालेखों में जो त्रुटियां आई है उसमें यह लिखा गया है कि अशोक जो होता है वह इसके लिए जिम्मेवार नहीं है, बल्कि कोई भी त्रुटि है तो इसका जो लिखने वाला है वह जिम्मेवार है। और और इसके साथ ही लोगों को धार्मिक जीवन की प्रेरणा भी इस शिलालेख के माध्यम से प्राप्त होता है। तो इस प्रकार चौदह शिलालेखों की चर्चा हमने इस आ, अभी तक कर ली है। इसके बाद हम लोग इस शिलालेख का दूसरा शिलालेख जो होता है लघु शिलालेख, इसकी चर्चा करेंगे और फिर हम पृथक शिलालेख की चर्चा करेंगे।